आखिरकार करण को ये बात पूरी तरीके से पता चल गई कि आखिर प्रीता रहती कहाँ है। बहुत ही ज़्यादा दिमाग आजकल लगा रहा है करण कि किस तरह से प्रीता से वो मिल सकता है। तभी तो देखिए ना, यहाँ पर अचानक से जब पलकी जो है वो रेडी होती है अपने घर जाने के लिए, तो यहाँ फटाफट करण जो है वो आव देखता है न ताव और फटाक से ये बोलता है कि मैं तुम्हें घर छोड़ देता हूँ। जिसके बाद यहाँ पर पलकी जो है वो थोड़ा सा हेजिटेट होती है और वो मना करती है, लेकिन फिर भी यहाँ पर करण जो है ज़िद करता है और इसके साथ साथ यहाँ पर वो राजवीर को भी कहता है कि राजवीर तुम्हें भी घर छोड़ दूंगा, चलो ना। और फिर मन ही मन जो वो सोच रहा होता है वो प्रीता के बारे में सोच रहा होता है और सोच रहा होता है कि अब राजवीर के पास भी मैं पहुंचूंगा, राजवीर के घर भी इसी बहाने पहुंचूंगा और वहां पर मैं प्रीता से मिल लूंगा। यही ख्याल जो है वो लगातार करण के दिमाग में आ रहे हैं। तो बस अब यहाँ पर पूरी तरीके से सोच चुका है कि क्या करना है करण को। तो यहाँ पर राजवीर भी मना नहीं कर पाता करण को और करण के साथ राजवीर, पलकी और शनाया ये तीनों जो है वो निकल जाते हैं। मन ही मन करण बहुत सारी बातें सोच रहा होता है। जी हाँ, Kundali Bhagya के एपिसोड में आप देख रहे हैं कि करण और प्रीता की जो मुलाकात है वो होते होते रह जा रही है। किस्मत जो है वो ज़बरदस्त तरीके से खेल खेलती नज़र आ रही है। आसपास होते हुए भी करण और प्रीता एक दूसरे से मिल नहीं पाते हैं, लेकिन अब वो दिन दूर नहीं कि जब करण और प्रीता एक होने वाले हैं। हालांकि इस एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि यहाँ पर करण पूरी तरीके से प्रीता के करीब पहुँच चुका है, लेकिन फिर भी यहाँ पर वो प्रीता से मिलते मिलते रह जाने वाला है। वेल, आप देखने वाले हैं कि यहाँ पर जब करण पहुँचता है पलकी और राजवीर को छोड़ने के लिए, तभी यहाँ पर पलकी जो है वो चाय कॉफ़ी के लिए ऑफ़र करती है करण को, लेकिन करण जो है वो अवॉइड करता है और करण सोचता है कि काश राजवीर एक बार बोल दे और वो उसे घर के अंदर लेकर जाए। और फिर यहाँ पर जो करण है वो मना कर देता है पलकी को, नहीं नहीं मुझे नहीं चाहिए, अभी तो मैं बस आया हूँ और मैं जा रहा हूँ। जिसके बाद उसे फिर भी एहसास होता है कि शायद राजवीर एक बार बोल दे कि वो आ जाए अंदर और कॉफ़ी चाय पी ले, लेकिन यहाँ पर आपको पता ही है कि राजवीर तो बिल्कुल भी नहीं बोलेगा, क्योंकि वो बिल्कुल नहीं चाहता कि प्रीता और करण का आमना सामना हो। इसी के साथ साथ यहाँ पर करण अपने आप को रोक नहीं पाता और कहता है कि अरे राजवीर, तुम भी तो कम से कम बोल दो कि कभी तो चाय कॉफ़ी ऑफ़र कर दिया करो, तुम्हारे घर के पास भी आया हूँ, तुम्हारा भी तो घर पास में ही है। जिसके बाद राजवीर कहता है हाँ, मुझे ऐसा लगा था कि आपने जो है वो पलकी की चीज़ों को रिजेक्ट कर दिया, यानी कि पलकी ने जो आपको कहा था वो आपको ऑफ़र कर रही थी चाय कॉफ़ी के लिए, तो आपने मना कर दिया, इसीलिए तो मैंने पूछा नहीं। और फिर यहाँ पर राजवीर जो है वो बड़े ही अलग तरीके से जवाब देता है, काफ़ी दिमाग का इस्तेमाल करता है, बिल्कुल वैसे ही जैसे करण करता है। तो भाई आप देख लीजिए, अगर करण शेर है तो राजवीर भी सवा शेर है और राजवीर जो है बड़े ही अच्छी तरीके से जवाब देता है, जिसे सुनने के बाद यहाँ पर करण की हालत ख़राब हो जाती है और उसकी बोलती बंद हो जाती है। खैर यहाँ से जो है वो बोलता है कि मैं तो मजाक कर रहा था और निकल रहा होता है। तभी वो देखता है कि पलकी, शनाया, Preeta और राजवीर ये सभी एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं और फटाफट बिना वक्त गवाए वो अपनी गाड़ी मोड़ता है और पहुंचता है पलकी के घर। अब देखना होगा कि यहाँ पर किस तरह से करण की मुलाकात होती है या फिर फिर से होते होते रह जाती है। इस वीडियो में बस इतना ही। टीवी एंड बॉलीवुड से रिलेटेड खबरों के लिए filmibeat सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें।